हे फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम देसी बाकरवाड़ी और उसके लिए हम बाहर से कोई नई चीज़ नहीं लाएँगे। जो भी हमारे किचन में है उसी से हम बनाने वाले हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर लिया है थोड़ा सा राई, जीरा और सौंफ। इन सभी चीज़ों को अच्छे से रोस्ट करना है, सेक लेना है जलने नहीं देना है। बस इतना रोस्ट कर ले कि अच्छा सा इसका फ्लेवर आ जाए, क्योंकि हम जो चीज़ बना रहे हैं ना उसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो हम एक बर्तन में लेंगे बेसन बेसन में इसे बारीक पाउडर बना करके डाल देंगे और रेगुलर मसाले जैसे नमक, हल्दी, मिर्च और धनिया पाउडर, इन सभी चीज़ों को डालेंगे। उसके बाद हम देंगे उसमें थोड़ा सा तेल। तेल के साथ में हम डाल देंगे थोड़ी सी खटाई के लिए छाछ। अगर आपके पास दही है तो दही ऐड करें, नींबू है तो नहीं, नींबू डाल दें, जो भी आपके पास है वो इसमें ऐड कर लें। उसके बाद हम इसका सॉफ्ट सा डो बनाएँगे। हाँ, इसमें पापड़ खारा या मीठा सोडा भी ऐड करना है। उसके बाद सॉफ्ट सा इसका आटा लगा करके देखिए इस तरह से हाथों से करते हुए रोल बना करके रेडी कर लेने। उन रोल को हम उबालेंगे पानी में 15 से 20 मिनट तक। डीम आंच पर पानी गर्म हो जाए उसके बाद में इन्हें रखना है उसके अंदर और एकदम सॉफ्ट से हो जाए तब तक हम इसे उबाल कर रेडी करेंगे। तो बिल्कुल ऐसे हो जाएँगे। उसके बाद हम पानी से निकालते हैं और जैसा भी हमें पसंद हो उस शेप में इसे कट कर लेते हैं। मैंने यहाँ छोटा छोटा बारीक सा कट करके रेडी करा हुआ है और गर्मा गर्म तेल में इसे फ्राई करेंगे। फ्राई उतना करना है कि अच्छे से पक जाए, कुरकुरा सा हो जाए और इसका कलर एकदम से मतलब जैसा अभी पीला सा दिख रहा है तो एकदम भूरा सा हो जाए, तब तक हमें इसे फ्राई करना है। और जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सुबह की चाय, शाम की चाय, दोपहर की चाय, जब भी आपका मन करे तब उस चाय के साथ इसे सर्व करें या ऐसे ही खाएं। Thank for watching.